Doctor Ankit Kumar Jain, dermatologist and hair transplant surgeon, Prisha skin hair clinic Bhopal. आज हम बात करने वाले हैं कि क्या नॉर्मल लोगों को भी sunscreen यूज़ करना चाहिए। तो दोस्तों, सन लाइट में बहुत सारी हानिकारक वेव्स होती हैं, जैसे कि यूवी रेज़ हैं, इंफ्रारेड रेज़ हैं और U V A waves, U V B waves, जिनसे हमारे शरीर में photo tanning, photo ageing, wrinkles and pigmentation और कई बार स्किन कैंसर का भी खतरा होता है। तो इन सारी चीज़ों से sunscreen हमें बचाता है। सो नॉर्मल लोग भी sunscreen को डेफिनेटली यूज़ कर सकते हैं। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि sunscreen को एक नॉर्मल पर्सन कैसे यूज़ कर सकता है या उसको यूज़ करने का क्या तरीका होता है। तो सबसे पहला कि sunscreen एक सफिशेंट क्वांटिटी में लगाना चाहिए, अदरवाइज़ वो इनफेक्टिव होता है। तो एक सफिशेंट क्वांटिटी में हम उसे full face, full hands, neck या एक्सपोज बॉडी बॉडी पार्ट पे हम लगा सकते हैं। तो इसके लिए आप टीस्पून रूल यूज़ कर सकते हैं। जैसे एक हाफ़ टी स्पून के बराबर क्वांटिटी लगभग फुल फेस कवर करने के लिए सफिशिएंट होती है। ऐसे ही हाफ़ टी स्पून एक आर्म को कवर करने के लिए सफिशिएंट होती है। तो इस तरह से आप टी स्पून रूल से भी sunscreen को अप्लाई कर सकते हैं। सेकंड, sunscreen दिन में किस समय लगाना चाहिए? तो लगभग 10 बजे से 4 बजे तक के बीच में सनलाइट ज़्यादा पावरफुल होती है, उस समय हमें बेसिकली sunscreen को ज़रूर यूज़ करना चाहिए। sunscreen कितनी फ्रिक्वेंसी में हमें यूज़ करना चाहिए? तो ये हर दो से तीन घंटे में हमें रीअप्लाई करना चाहिए, क्योंकि दो से तीन घंटे बाद इसका जो प्रोटेक्शन लेवल है वो कम होने लगता है, तो हमें उसको रीअप्लाई कर लेना चाहिए। इसके अलावा सबसे इम्पोर्टेंट कि sunscreen 100% प्रोटेक्शन नहीं देता है, तो अदर प्रोटेक्टिव मेजर्स जैसे अम्ब्रेला, हैट या प्रोटेक्टिव क्लोथिंग्स को भी sunscreen के साथ यूज़ करना चाहिए। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो आप वीडियो लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आपको ऐसे और यूज़फुल टिप्स मिलते रहें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।